आयकर विभाग बेनामी संपत्ति की सूचना देने वाले को एक करोड़ रुपए तक का इनाम देगा। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने इससे संबंधित नया नियम बनाया है। साथ ही गलत सूचना देने वालों पर कानूनी कार्यवाही करने का प्रावधान भी किया है। मालूम हो कि केंद्र सरकार ने बेनामी संपत्ति रखने वालों के खिलाफ कार्यवाही करने के उद्देश्य से बेनामी प्रॉपर्टी एक्ट 1988 में संशोधन किया था। सरकार ने संशोधित एक्ट को 2016 में लागू किया। इसके बाद केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने भी बेनामी संपत्ति के सिलसिले में सूचना जुटाने के लिए नया नियम बनाया। इसे बेनामी transaction information reward scheme number 2018 के नाम से जाना जाता है। इसमें बेनामी संपत्ति की सही सही सूचना देने वालों को एक करोड़ रुपए का इनाम देने का प्रावधान किया गया है। विभाग सूचना देने वाले की पहचान गुप्त रखेगा।